बहुत सारे परिवारों में हमें देखने को मिलता है कि कुछ लोग बिना किसी कारण के अपनी पत्नी को खुद से अलग कर लेते हैं या फिर मारपीट कर अपने घर से भगा देते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो हिंदू धर्म के हिसाब से उसे अपने इस कर्म की क्या सज़ा मिलेगी। देखिए, अगर कोई व्यक्ति अपनी पत्नी को बिना किसी कारण से छोड़ता है, जैसे कि कुछ लोग मारपीट कर छोड़ देते हैं, कुछ लोग एक से अधिक शादी करने के लिए अपनी पुरानी पत्नी को divorce दे देते हैं, उनका त्याग कर देते हैं, तो अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो वशिष्ठ स्मृति में साफ साफ लिखा हुआ है कि अदुष्टाम विनताम भार्याम यौवने यह परित्यजेत सप्त जन्म भवेत स्त्रीत्वं वैधव्यम च पुनः पुनः। अर्थात अगर कोई व्यक्ति अपनी निर्दोष और सुशील पत्नी को युवावस्था में छोड़ देता है, उसका त्याग कर देता है, तो वह व्यक्ति सात जन्म तक स्त्री बनता है और बार बार वैधव्य को प्राप्त होता है। मतलब कि वह सात जन्मों तक स्त्री योनि में जन्म लेगा और बार बार उसके पति की मृत्यु हो जाएगी और वह विधवा होने का कष्ट सात जन्मों तक भोगेगा। इसलिए अपनी पत्नी को बिना किसी कारण से अपने निजी स्वार्थ के लिए अपने से दूर ना करें, उसे divorce ना दें, उसके साथ अपना संपूर्ण जीवन बिताएं। आज की इस वीडियो में मैंने आपको इस बारे में बता दिया है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और जुड़े रहिए हमारे इस चैनल के साथ।